नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आपके इस चैनल पे और आज मैं आपको जानकारी दूंगा, यदि आपके पास एयरटेल का डिजिटल टीवी सेटअप बॉक्स है, यदि आपके पास एचडी सेटअप बॉक्स है और या फिर आपके पास नॉर्मल सेटअप बॉक्स है तो आपके रिमोट कुछ इसी तरह रहेंगे और इस तरह ही रिमोट आपका एचडी और नॉर्मल का रहता है। तो उसमें आपको मैं बताना चाहूँगा कि यदि आपके पास एचडी सेटअप बॉक्स है तो उसका सॉफ्टवेयर कैसे अपडेट करना है। यदि आपकी इसमें ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हो रहा है और उसको मैनुअली सॉफ्टवेयर अपडेट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो पे दूंगा और बताऊंगा कि कैसे आप उसको सॉफ्टवेयर अपडेट कर सकते हैं। यदि आपकी इसमें कोई समस्या हो रही है, फिर कुछ आपकी इसमें चल नहीं रहा है, या फिर आपकी इसमें कोई इशू आ रहा है, कोई बॉक्स में आवाज़ वगैरह की समस्या हो रही है, फिर कोई भी और भी समस्या है, तो उसको कैसे आप सॉफ्टवेयर अपडेट करके उसका प्रॉपर तरीके से सही कर सकते हैं। तो मैं बताना चाहूँगा कि यदि आपके पास बॉक्स रिमोट है तो रिमोट में आपको करना क्या है कि एग्जैक्ट को एक बार प्रेस करना है, फिर इसके बाद दो चार छः पाँच प्रेस करना है और इसके बाद आपके टीवी स्क्रीन में क्या आएगा तो चलते हैं टीवी स्क्रीन की ओर और, और आपको बताते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मेरे पास बॉक्स को ऑन करके रखा हूँ। इस बॉक्स को मैं ऑफ़ करूँगा और ऑफ़ करने के बाद जैसे ही ऑफ़ करूँगा, ये आप देख सकते हैं मैंने इसको ऑफ़ कर दिया है और ऑफ़ करने के बाद इसको ऑन करूँगा और तो इसमें मैं तुरंत हमको रिमोट को प्रेस करना पड़ेगा। तो बॉक्स को मैं ऑन कर दिया हूँ, तो यहाँ पर एग्जैक्ट बटन प्रेस करेंगे, टू फोर सिक्स फाइव को प्रेस कर दूंगा, तो मैंने प्रेस कर दिया है। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पर सॉफ्टवेयर का जो आपका है तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर डाउनलोड होने के लिए कोड आ गया है और यहाँ पर आपका कोड कोई भी चेंज नहीं करना है। यदि आप कोई भी चेंज कर देते हैं तो आपका सॉफ्टवेयर प्रॉपर तरीके से अपडेट नहीं होगा और न ही आपका सॉफ्टवेयर चलेगा या फिर आपकी फ़ाइल जो होंगी तो एरर हो जाएंगी। तो आपको इसमें कुछ नहीं करना है, रिमोट से अपने जो रिमोट होगा तो उससे ओके प्रेस कर देना है। तो यहाँ पर से मैं इसको ओके प्रेस करूँगा। जैसे ही आप ओके प्रेस करेंगे तो यहाँ पर से आपका सॉफ्टवेयर अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा और देख सकते हैं इसका जो है तो सॉफ्टवेयर अपडेट लेना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पर से देख सकते हैं ये आपका काफ़ी कम से कम तीन से चार मिनट लगेगा इसको अपडेट होने में। तो आप देख सकते हैं फाइव परसेंट के करीब अपडेट हो चुका है। इसमें इस बात को काफ़ी अच्छे से ध्यान में रखनी है कि यदि आपके बीच में लाइट या पावर कट हो जाता है या फिर लाइट चली जाती है तो इसमें आपका जो फाइल होगी तो फाइल एरर होने का ज़्यादा चांस रहेगा, जिसके कारण से आपका सॉफ्टवेयर ख़राब हो जाएगा और आपका बॉक्स जो होगा तो पूरी तरह से डेड हो जाएगा। तो इस बात को काफ़ी अच्छे से ध्यान में रखें, जब भी आप उसको मैनुअली सॉफ्टवेयर अपडेट करें तो उसका पावर ऑफ ना हो या फिर आपकी लाइट जाने की समस्या रहती है तो ऐसे समय में उसको अपडेट करें जब आपका लाइट कम जाए या फिर लाइट बहुत ही कम जाए, जिसके कारण से आपका जो सॉफ्टवेयर होगा वो प्रॉपर तरीके से अपडेट हो जाएगा और जो भी उसमें इशूज़ रहेंगे तो वो पूरी तरह से सही हो जाएंगे और बन जाएगा। यदि सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद भी आपकी इसमें समस्या आ रही है या फिर आपका नहीं बन रहा है तो उसमें समस्या आपकी आ सकती है।
कि आपका बॉक्स में कोई इशू होगा, ऐसी वगैरह की समस्या होगी जिसके कारण से नहीं हो सकता। बाकी आपका जो सोल्यूशन रहता है ज़्यादातर सॉफ्टवेयर अपडेट करने से आपके पूरी तरह से प्रॉपर तरीके से सही हो जाता है और बन जाता है। तो देख सकते हैं थर्टी के करीब अपडेट हो चुका है। और इसमें ये भी ध्यान रखना है कि आपको कोई भी रिमोट से कोई भी बटन को प्रेस नहीं करना है, ना ही अपने रिमोट से पावर की बटन को प्रेस कर देना। बहुत से ऐसे होते हैं कि करते करते पावर की बटन दबा देते हैं और आपका बॉक्स यहाँ पर से बंद हो जाता है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर से आपका सॉफ्टवेयर अपडेट होगा और थर्टी एट के करीब हो चुका है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि हमारे चैनल में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना ऐसे लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर देना, जिससे मैं अपनी वीडियो को अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे नई नई वीडियो के साथ। तो देख सकते हैं कि 46 के करीब हो चुका है। अब चलते हैं आगे की ओर, अपडेट होगा तो वीडियो दिखाऊंगा, वीडियो को मैं प्यूज़ करके आगे को दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें देख सकते हैं एट्टी नाइन नाइन्टी के करीब हो चुका है। ये सॉफ्टवेयर अपडेट होगा। अपडेट होने के बाद आपका जो बॉक्स है तो वो आपका रीसेट होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंस्टॉलेशन होने लगा सॉफ्टवेयर और आपका बॉक्स जो है तो रिस्टार्ट हो जाएगा। तो देख सकते हैं ये बॉक्स बंद होकर चालू हो गया है और ये आपका प्रॉपर तरीके से सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है और आपका बॉक्स जो है तो एक बार बंद होकर चालू हो जाएगा और इसमें आपको कोई भी समस्या नहीं होगी। तो आप देख सकते हैं ये आपका पूरी तरह से सॉफ्टवेयर इसका अपडेट हो चुका है। तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। वेट करने के बाद आपका तो इस तरह से आप अपने एच डी सेटअप बॉक्स को सॉफ्टवेयर अपडेट कर सकते हैं और इसको बना सकते हैं। तो I hope कि वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो सभी मित्रों का मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, मिलते हैं आपको अगले वीडियो पे।